हेलो बच्चो बच्चो अब हम करेंगे कॉशन नंबर 6 एक्सरसाइज 4.1 चैप्टर का नाम है बेसिक आइडियाज ऑफ जुमेट्रिकल फिगर्स ओके दलने को कॉशन है कि हमारे पास एक इसको देखना है इसको देखते वे जो स्केटमेंट्स है मारे पास उसको बताने की वह ट्रू है या फॉल्स है तो दलिश देखते हैं यह के अंदर क्या है कि क्या हूं M-N-O-P आर पॉइंट्स ओन M-N-LINE के दो दो एगों लगी है तो यह लाइन है तो M-N-K ऊपर यह ब ट्रू है, ओके, देखो, MON are points on line segment MN, यह क्या हमारे points है, line segment MN के उपर, जी हाँ बिल्कुल, यह देखो, यह line segment है, M और N, तो हम क्या कहेंगे, कि सारे, जितने भी point बीच में होंगे, वो भी इसके क्या होंगे, इसी line segments के point होंगे, तो हम क्या कहेंगे, MON, यह हमारे points है, किसके उपर line segment MN के उपर, थी है, तो line segment के उपर कोई arrow नहीं लगा हुआ, तो याद रखना, जब भी line segment हम लिखते हैं, तो कोई उपर arrow नहीं लगाते से बिल्क नहीं, तो यह क्या कहेंगे हम, जिहां यह भी क्या है, true है, MN are end points of line segment MN, क्या MN हमारे end points है, end points मत MN के segments के end points है, जिहां बिल्कुल M से शुरू हो रहा है, और end पे खतम हो रहा है, तो क्या कहेंगे, यह end points होगे नहीं, MN line segment के, तो क्या होगा, यह भी आपका true होगा, okay, D part O and N, O and N are the end points of line segment O P, नहीं, अगर line segment यह है, तो हम क्या कहेंगे, तो यही तो इसके end points होगे, तो O P तो अलगी चीज हो गई, वो तो आगे बढ़ गई, और line segment आगे बढ़ती नहीं, इसने बोला O N, O N, N से आगे कैसे बढ़ सकते हो, अगर यह segment है, तो कैसे कर सकते हो नहीं, तो O P तो आगे बढ़ गए न, तो यह इसके end points नहीं है, हाँ यह कहता, कि यह M, O और N क्या O P line segment के उपर है, तो हम कहते है, हाँ जी बिल्कुल है, तो यह वाला क्या है, false, M is the one end point of line segment क्या हो, क्या हो, क्या M जो है, इनका कोई एक end points है, नहीं, इसके end point कौन से है, क्या हो, and O, यही तो इसके end points है, तो M क्या है, इसका कोई one of the end point नहीं है, यह एक point है, किसके उपर, line segment क्यों O के उपर बाइट वह एक एंड पॉइंट नहीं है ठीक है तो यह भी क्या है फॉल्स M is the point on ray O P क्या M एक पॉइंट है O P की रे के उपर O P दखो रे के उपर कैसे बनाया होगा एक लाइन और इधर से एरो इधर नहीं है तो रे ऐसी होती ना माली M is the end point on ray O P M is the end point of ray O P O P यहां पे है इस तरफ है और M इधर है तो आप इच्छी बताओ कि रे के अंदर क्या होता है कि आप सिर्फ एक तरफ से बढ़ा सकते हो और वो क्या है इस तरफ से तो और यह point कहां पढ़ रहा है M पीछे की तरफ और रे के अंदर क्या होता है एक point fix हो सकते हैं तो यह चीज ऐसे बढ़ सकती है पीछे नहीं आ सकते तो यह क्या होगा M जो point हो तो नीचे की तरफ बढ़ रहा है यहां पर क्या हो जाएगा false हो जाएगा जाए Kurdish रे ौपी इस different from aa qrb o p बिल्कुल क्यों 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 किस्का starting point क्या हमारे पास q वह यह से fix है और जो हमारे पास ओपी है वह कहां से fix है यहांसे तो नों क्या है मारे लिए stem डोनों अलग- Kane नहीं ए तो अनके fix पोइं घ्रिखकें 0 और ऑपी इस सेम एज और पी इस एज एंज ओं एम नहीं कैसे कह सकते हो जी हां यह से एंज है क्यों है देखो इसका फिक्स पॉइंट क्या है यह तो एक ऐसे निकलती एक ऐसे निकलती तो यह यहाई है है तो सेम यह झा और बोशित हैं इसलिए यह सेम एह जो जो रे है यह ओपी के पोजिट ही तो है बिल्कुल पोजिट है बट यह नहीं कि अलग-अलग हो गई है तो हमारी लिए क्या चीज है निकल तो एक ही जगा से रही है तो क्या कहेंगे यह पोजिट होगी ना ओ इस not initial point of機 perspective, ओ इस not the initial point of pin को तो हमारा initial point यह रही है तो ये क्या होगा false कह रहा है प्रिफिए और आगे बढ़ रही है यहां पर क्या हो यह पर यह पर यह बढ़ रहे है तो यह क्या होगी वह रहे है जिसका नीचर पॉइंट हमारे लिए क्या है एंड ही है तो यह ट्रू है तो यह थे आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्स अगला क्वेश्चन करते हैं जल्दी से कोई भी डाउट प्लीज डाल दीजिए कमेंट बॉक्स में और हो सब्सक्राइब करें जिरू सब्सक्राइब करें तेंक यू